बिग बॉस तेरह से अपनी पहचान बनाने वाली पंजाब की कटरीना कैफ Shehnaaz Gill ने लोगों को खूब हंसाया, लेकिन अब वो खुद हंसना भूल गई हैं। Sidharth Shukla के निधन से Shehnaaz Gill सदमे में है। फैंस के साथ साथ परिवार वाले भी Shehnaaz को जल्द से नॉर्मल होने और काम पर फिर से लौटने की सलाह दे रहे हैं। हालांकि इसी बीच खबर सामने आई थी कि Shehnaaz जल्द काम पर लौट सकती हैं। वो पंजाबी फिल्म हौसला रख गाने की शूटिंग शुरू कर सकती हैं। वहीं अब Shehnaaz को लेकर नई अपडेट सामने आई है। एक्ट्रेस से जुड़े सूत्रों के मुताबिक Shehnaaz शूटिंग करने की स्थिति में नहीं है। वो अभी भी सिद्धार्थ को खोने के दर्द से जूझ रही हैं। Shehnaaz कैमरा फेस करने की हालत में नहीं है। हालांकि सिद्धार्थ की मां Shehnaaz के साथ हैं और इस मुश्किल समय से निकलने में एक्ट्रेस की मदद कर रही हैं। Shehnaaz अभी ठीक हो रही हैं, लेकिन वो बात करने की हालत में नहीं है। इंडस्ट्री से Shehnaaz के कुछ दोस्त उनसे संपर्क कर चुके हैं, लेकिन Shehnaaz ना तो उनसे मिल रही हैं और ना ही बात कर रही हैं। सिद्धार्थ की फैमिली उनके साथ है, लेकिन काम पर वापस आने में अभी भी कुछ समय है। वहीं फिल्म हौसला रख के प्रोड्यूसर दिलजीत थिंड का कहना है कि हम Shehnaaz के ठीक होने का इंतजार कर रहे हैं। हमें पंद्रह सितंबर को लंदन में गाने की शूटिंग करनी थी, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। इसका कारण सभी के सामने है। उन्होंने ये भी बताया कि वो जल्द ही Shehnaaz संग एक नई तारीख पर बात करेंगे। Shehnaaz फिल्म में लीड रोल में हैं। Shehnaaz के मैनेजर के साथ लगातार वो संपर्क में हैं। उम्मीद की जा रही है कि Shehnaaz कुछ दिनों में संपर्क करेंगी। इससे पहले पंजाबी एक्टर और सिंगर दिलजीत दोसांझ ने बताया था कि फिल्म का ट्रेलर लॉन्च होने वाला है, तो ऐसे में Shehnaaz हर इवेंट में शामिल होंगी क्योंकि वो इस फिल्म का अहम हिस्सा हैं। वो भी फिल्म को प्रमोट करेंगे क्योंकि उनके लिए ये फिल्म बड़ा ब्रेक है। Shehnaaz ने कहा था कि उन्हें पंजाबी इंडस्ट्री ने बैन कर दिया था और फिर पंजाबी इंडस्ट्री के सुपरस्टार दिलजीत दोसांझ ने उन्हें काम करने का मौका दिया, तो ऐसे में ये फिल्म Shehnaaz के करियर के लिए बड़ा ब्रेक साबित हो सकती है। Shehnaaz की हालत को देखकर सिद्धार्थ की मां ने एक अहम फैसला लिया है। रिपोर्ट के मुताबिक सिद्धार्थ की मां नहीं चाहती कि Shehnaaz सिर्फ एक्टर के बारे में सोचती और बातें करती रहें और खुद डिप्रेशन में चली जाएं। ऐसे में उन्होंने Shehnaaz को फिर से काम पर लौटने की सलाह दी है। अब तो सभी को यही उम्मीद है कि Shehnaaz जल्द ही अपनी चुप्पी तोड़ेंगी और इस फिल्म के जरिए सिद्धार्थ के जाने के गम से बाहर निकल पाएंगी। Shehnaaz के फैंस भी यही चाहते हैं कि Shehnaaz जल्द ही इस गम से बाहर निकले।
Nari से जुड़ी मोर अपडेट्स के लिए हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो, फेसबुक को लाइक और यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।